दिख रही है न टैम्टिंग, स्वाद में भी खजब है कद्दू आपका फेवरेट ना हो जाए तो कहना यहाँ पर मैंने लिया है धाई सोगाम कद्दू इसका छिलका हटा देंगे अब इसे कद्दू कस कर लेंगे तयार है आज पर पैन रखा इसमें डाला एक टेबल स्पून एडिबल ओयल अब डाला एक चम्मच जीरा एक चम्मच राई और एक चम्मच सौंफ कुछ करी पत्ता दो हरी मिर्च बारी कटी हुई लहसुन की चार पांच कलियों को कद्दू कस करके डाला आधा छोटा चम्मच हींग मीडियम फ्लेम पर इसे पकाना है लहसुन हलका साथ कलर चेंज कर ले तब इसमें आड़ कर रही हूँ कद्दू लहसुन हींग और सौंफ कद्दू के पक के दोस्त है यू केन नेवर गू रॉंग विद दीस विद कद्दू मीडियम फ्लेम पर इसे बीच-बीच में चलाते हुए तब तक पकाईए जब तक कद्दू का कच्चा पन ना निकल जाए इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा हाड़ली टो मिनिट्स हमें कद्दू का कच्चा पन निकालना है लेकिन इसे completely cook नहीं करना है लगबग 2 मिनिट हो चुके हैं अब डाल रहे हूँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर इसके बाद एड़ कर रहे हूँ एक छोटा चम्मच चिली फ्रेक्स मिला दिया नमक अभी नहीं डालना है यहाँ पर मैंने लिया है देड कटोरी फिटा हुआ दही इसमें एड़ कर रहे हूँ कद्दू का मसाला बहुत प्यार से हल्के हाथों से हमें इसे मिलाना है ताकि कद्दू के लच्छे तूटे नहीं हमने कद्दू को कंप्लीटली कुक नहीं किया है कद्दू की न्यूट्रियंट वैल्यू और उसका क्रंच दोनों बरकरार है इससे स्वाद कई गुना बर जाता है अगर आप इससे उबालकर बनाएंगे तो पानी के साथ उसकी न्यूट्रियंट वैल्लियू और स्वाद भी चला जाता है यहां पर मेरे पास है ड्राइप उदीना लीव उसे हाथों से क्रश कर केस में मिला रही हूं फ्रेश पुदीना अविलेबल हो तो उसे भी बारी कट करके यहा कोई बात नहीं आधा चम्मच काला नमक जरासा नॉर्मल नमक दो छोटे चम्मच शक्कर शक्कर इस डिश को मीठा नहीं करेगा मगर टेस में इजाफा कर देगा बारी कटी हुई हरी धनिया डंडियों के साथ इसे मैंने काट लिया है हलके हाथों से मिक्स करें बहुत आसा कि जैसे खाएं साइड डिश में खाएं या रायते की तरह खाएं लेकिन ठाली में सबसे ज़्यादा इसे ही खाएंगे गार्निश किया चिली फ्लेक्स से प्र मुह सच प्यारी रेसिपीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल लाइक शेयर और कमेंड प्लीज नमस्ते